नमस्ते दोस्तों, फिर से और एक नई रेसिपी के संग आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। कद्दू खाना बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं है, लेकिन आज मैं कद्दू का ऐसे एक रेसिपी लाए है ना, बच्चों से बड़ों सभी पसंद करेंगे और जो लोग कद्दू नहीं खाते हैं वो भी कद्दू के प्रेम में पड़ जाएंगे और चिकन मटन को छोड़कर ये रेसिपी को खाने के लिए बार बार आपको बनाने के लिए बोलेंगे। तो ये लाजवाब रेसिपी को बनाने के लिए मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, इसमें थ्री फोर्थ कप जितना बेसन डाल देंगे और इसमें स्वाद अनुसार आधा छोटा चम्मच जितना नमक और आधा छोटा चम्मच जितना हल्दी डाल देंगे। हाथ में थोड़ा अजवाइन को लेके थोड़ा क्रश करके इसको दे देंगे। अजवाइन देने से इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। सारे सूखा इंग्रेडिएंट्स को पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। तो एक संग पानी नहीं डालना है। थ्री फोर्थ कप बेसन के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप जितना पानी लिए है, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। तो देखो दोस्तों, यहाँ पे ये अच्छे से एक घोल टाइप का बन रहा है। अभी एक हैंड विस्कर ले लेंगे और विस्कर के सहायता से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसका जो बैटर है ना उसको घोल कंसिस्टेंसी में बना लेंगे। तो देखो यहाँ पे थोड़ा पतला ही रखना है, आप चाहो तो थोड़ा और भी पानी ऐड कर सकते हो। तो इसको साइड में रखते हैं। अभी यहाँ पे देखो कद्दू के पीसेस लिए हैं दो, अभी इसको छोटा छोटा पीसेस में पहले काट लेंगे। फिर यहाँ पे देखो एक मैंने कद्दूकस लिए है, इसके अंदर कद्दू को डाल के थोड़ा इस टाइप का घीस लेंगे। एकदम बारीक बारीक जो कद्दूकस आता है ना उसी टाइप का ये कद्दूकस को हम कर लेंगे। तो देखो ये मेरा कद्दूकस हो गया है। अभी चल जाते हैं आगे की प्रोसेस में। तो मैंने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है। कढ़ाई में वन टेबलस्पून जितना सरसों का तेल डाल देंगे। दोस्तों यहाँ पे सरसों का तेल ही देना, सरसों तेल की जगह अगर रिफाइंड ऑयल डालोगे ना तो ये रेसिपी खाने में उतना अच्छा नहीं लगेगा। तो तेल को अच्छे से पूरा कढ़ाई के ऊपर चारों ओर फैला देंगे। अभी जो बेसन का घोल मैंने बना के रखे थे तुरंत इसमें डाल देंगे। इस टाइम गैस का फ्लेम जो है एकदम लो पे रखना है और लो पे रख के पहले बेसन का घोल को अच्छे से एक बार चला के मिक्स कर लेंगे। उसके बाद जो कद्दू को कस करके रखे थे वो कद्दूकस को भी इसके अंदर डाल देंगे। सारे कद्दूकस को डालने के बाद सबको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और लो फ्लेम में इसको तीन से चार मिनट के लिए मिक्स करके पका लेंगे। आप देख सकते हो दोस्तों धीरे धीरे इसका जो कंसिस्टेंसी है ना पूरा ठीक होता जाएगा और बेसन और कद्दूकस एक संग मिक्स होकर एकदम धीरे धीरे ठीक होकर एकदम बैटर टाइप का हो जाएगा और ये बहुत अच्छे से पक भी जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, एकदम मीडियम फ्लेम पे या लो फ्लेम में इसको पकाना है। तीन से चार मिनट के बाद मैं मैं आपको दिखा रही हूँ दोस्तों, देखो ये एकदम परफेक्ट थिकनेस आ गया है। तो इसको अभी क्या करेंगे, गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसी टाइम इसको दूसरे एक प्लेट में निकालेंगे। तो पहले मैं एक प्लेट में थोड़ा सा सरसों का तेल डाल देंगे। तेल को अच्छे से चारों ओर प्लेट में लगा लेंगे ताकि हमारा जो रेसिपी बनाएंगे ना वो अच्छे से सेट हो जाए और अच्छे से बाहर निकल के आ जाए। अभी इसके अंदर बेसन और कद्दू के सारे मिश्रण को इसी के अंदर डाल देंगे और डालने के बाद इसको अच्छे से फैला देंगे और फैला देने के बाद पतला करके लेयर बना के इसको अच्छे से सेट कर लेंगे प्लेट के ऊपर। तो देखो इस टाइप का इसको फैला देना है और अच्छे से इसको सेट कर लेना है। तो इसको अभी पंद्रह से बीस मिनट के लिए थोड़ा सेट होने के लिए रख देते हैं, तब तक ये अच्छे से ठंडा भी हो जाएगा। तो मैं आपको पंद्रह से बीस मिनट के बाद दिखा रही हूँ दोस्तों। देखो ये अच्छे से ठंडा हो गया है और अच्छे से सेट भी हो गया है। अभी इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहो तो बड़ा पीसेस में भी इसको रख सकते हो, लेकिन मैं इसको इस टाइप का छोटा छोटा पीसेस में कर ली हूँ। एकदम पनीर बनाते हैं ना, वो पनीर के टाइप का, या फिर ढोकला बनाते हैं ना, उसी साइज़ का इसको रखना है। तो दोबारा कढ़ाई को साफ़ करके मैंने ले लिए है, उसमें फिर से आधा कप जितना सरसों तेल डाल देंगे और ये जो पीसेस को मैंने कट करके रखे थे उसको इस तेल के अंदर डाल देंगे और एकदम मीडियम फ्लेम में सारे पीसेस को फ्राई कर लेंगे। इस टाइम भी दोस्तों सरसों का तेल ही यूज़ करना, पूरा रेसिपी हम सरसों तेल से ही बनाएंगे। तो सारे पीसेस को देखो दोबारा फ्राई कर लेंगे, बाकी जो बचा हुआ था अभी ये सारे पीसेस मेरा फ्राई हो गया है। दोस्तों आप चाहो तो इसको ऐसे भी पकौड़े के जैसे भी खा सकते हो, ऐसे भी ये बहुत ही स्वादिष्ट है, लेकिन मैं इसका सब्ज़ी बनाएंगे। तो जो बचा हुआ तेल था उसमें कुछ खड़े मसाले और ये जीरा डाल देंगे। अभी यहाँ पे एक बड़ा साइज़ का टमाटर को काट के डाल देंगे। टमाटर को ना इस टाइप का बड़ा साइज़ में काट के डालना है, इसको ग्राइंड करके या पेस्ट करके नहीं डालेंगे। तो टमाटर को अच्छे से एक दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अभी इसके ऊपर आधा छोटा चम्मच जितना नमक भी डाल देंगे ताकि टमाटर बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाए। अभी इसको दोबारा अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दोबारा इसको अच्छे से एक मिनट के लिए थोड़ा फ्राई कर लेंगे। टमाटर जब थोड़ा सॉफ्ट हो जाए इसमें कुछ ड्राई मसाला डालेंगे। तो पहले डालेंगे एक बड़ा चम्मच जितना धनिया पाउडर, आधा बड़ा चम्मच जितना जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच जितना रेड चिली पाउडर और आधा छोटा चम्मच जितना हल्दी पाउडर। सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे स्वाद अनुसार एक छोटा चम्मच जितना चीनी डालेंगे, ये ऑप्शनल है, लेकिन चीनी डालने से ये रेसिपी का स्वाद बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पे सूखे मसाला डाले हैं ना, जले ना, इसलिए थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में थोड़ा पका लेंगे। और यहाँ पे देखो मैं होममेड क्रीम लिए हूँ, ये भी डाल देंगे। आपके पास ना रहे तो आप ना भी दे सकते हो, इसकी जगह आप थोड़ा दही भी डाल सकते हो। इसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। मलाई डालने से ना ये रेसिपी में और अच्छा स्वाद आ जाएगा। सारे मसाले को मीडियम टू लो फ्लेम में तीन चार मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे। मसाले को जितना अच्छे पकाएंगे ना हमारे रेसिपी खाने में उतना अच्छा लगेगा। अभी यहाँ पे देखो आधा छोटा चम्मच जितना अदरक का पेस्ट डाल देंगे। दोस्तों अदरक का पेस्ट बाद में डाले हैं क्योंकि अदरक का जो फ्लेवर होगा ना ये एकदम सब्जी में अच्छे से आ जाएगा। तो इसके लिए अदरक का पेस्ट को बाद में ही डालना थोड़ा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और तीन चार मिनट के लिए इसको दोबारा अच्छे से पका लेंगे। देखो इसके सरफेस पे एकदम तेल आ गया है। तो हमारा ये मसाला है ना एकदम अच्छे से भून चुके हैं। अभी इसमें क्या करेंगे, थोड़ा पानी डालेंगे, लेकिन धीरे धीरे पानी डालना है। पहले देखना पानी कितना हुआ है। आप ज़्यादा ग्रेवी चाहते हो तो ज़्यादा पानी डालो। मैं यहाँ पे डेढ़ कप जितना पानी डाले हैं। इसमें जो रेसिपी मैंने पहले बना के रखे थे ना बेसन और कद्दू का, उसको डालेंगे ना तो पानी तुरंत सोख कर लेगा, इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा ही डालना है। दो हरा मिर्च को चीरा लगा के डाल देंगे। अभी यहाँ पे आधा छोटा चम्मच जितना गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला पहले ही डालना है। हाथ में थोड़ा सा कसूरी मेथी को क्रश करके डाल देंगे
और अच्छे से ग्रेवी के संग इसको मिक्स करके अच्छे से उबाल लेंगे। जब ये उबल जाए तब इसका जो ढोकले को पीसेस मैंने बना के रखे थे ना कद्दू के, उसको डालेंगे। कद्दू के ये ढोकले के पीसेस ना बहुत ही सॉफ्ट है, इसलिए पहले गरम मसाला और कसूरी मेथी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर ये ढोकले के पीसेस को डालेंगे। क्योंकि इसको डालने के बाद अगर मिक्स करेंगे ना तो हमारा ये सारे जो पीसेस है टूट जाएगा। ये अभी बहुत ही नरम है और उबालने के बाद तो और भी नरम हो जाएगा। तो इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए इसको मीडियम फ्लेम में उबाल लेंगे। इससे हमारा ये सब्ज़ी बहुत अच्छे से पक जाएगा और ग्रेवी भी बहुत अच्छे से पक जाएगा और इसका जो कंसिस्टेंसी है ना वो भी ठीक हो जाएगा थोड़ा। तो देखो इसको अच्छे से मैंने उबाल लिया है। अभी मैं आपको दो से तीन मिनट के बाद दिखा रही हूँ दोस्तों। देखो दो से तीन मिनट के बाद हमारा ये सब्ज़ी जो है ना बहुत अच्छे से बन गया है। इसके ऊपर पूरा तेल आ गया है। अभी इसमें आधा छोटा चम्मच जितना घी डाल देंगे। ये होममेड घी है, इसका रेसिपी भी आपको मेरे चैनल में मिल जाएगा। तो अभी गैस का फ्लेम ऑफ करके सारे रेसिपी को मैं प्लेटिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों
दोस्तों आप भी इसी तरह ये कद्दू की रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर बनाना और बनाओगे ना तो मुझे कमेंट में बताना कैसे लगा है। मैं गारंटी देती हूँ बच्चों से बड़ों बहुत पसंद करेंगे इसको खाने के बाद। और जो लोग कद्दू खाना पसंद नहीं करता है वो भी बार बार ये सब्ज़ी को बनाने के लिए बोलेंगे। मैं आपको काट के दिखाती हूँ दोस्तों, देखो कद्दू की ये सब्ज़ी कितना सॉफ्ट बना है। तो दोस्तों अगर मेरा आज का रेसिपी आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना और चैनल में अगर न्यू फ्रेंड्स हो तो आपका ये प्यारा सा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लेना। ऐसे नई नई रेसिपीज़ के संग मिलते रहेंगे। तब तक के लिए bye and take care and thanks for watching.